Hi guys, good morning. आज का मेरा रूटीन बताने के पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताती हूँ जो आपको डेली करना है, जिसमें आपको मॉर्निंग में रोज़ ग्रीन टी लेना है एक कप, और ग्रीन टी आपको रात को सोने से भी पहले लेना है, तो आपको दो टाइम जो है वो डेली ग्रीन टी लेना है। और जब आपका डिटॉक्स वाटर पूरा ख़त्म हो जाए तो आपको रोज़ गुनगुना पानी पीना है और डिटॉक्स वाटर भी आपको रोज़ लेना है। उनकी रेसिपीज़ मैं आपके साथ रोज़ शेयर करती हूँ और वो भी अलग अलग। आप चाहें तो डिटॉक्स वाटर जो है वो आप एक जैसा ले सकते हैं, जो भी फ्रूट्स या सब्ज़ी आपके घर में अवेलेबल है उन सबको ले सकते हैं और बार बार रिपीट भी कर सकते हैं। और ये सब आपको डेली रूटीन में करना है। और वाइट शुगर का यूज़ आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपको मीठा खाने का मन है तो आप थोड़ा सा गुड़ का यूज़ कर सकते हैं। और ये सब बातों का ध्यान रखने से आपका वेट लॉस जल्दी होगा। आप एक महीने में छः से दस किलो अपना वज़न कम कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे साथ आप भी अपना वेट लॉस करें और इंस्टा पे मेरे साथ शेयर करें कि आपने कितना अपना वेट लॉस किया है। सो, अब मैं आज का अपना डिटॉक्स वाटर की रेसिपी आपको बताती हूँ। मैंने जो भी आज डेली रूटीन में लिया है सो वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आज मैंने बनाया है स्ट्रॉबेरी का डिटॉक्स वाटर। आप आठ से दस स्ट्रॉबेरी ले लें और उसे बीच में से कट कर लें और एक मैंने नींबू लिया है और थोड़े से मैंने पुदीने की पत्तियाँ ली है। अब इसे हम डालेंगे डिटॉक्स बॉटल में। अगर आपके पास डिटॉक्स वाटर की बॉटल नहीं है तो आप कोई भी कांच की बॉटल यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें मैंने डाला है पानी। इस डिटॉक्स वाटर को आप सुबह आठ बजे बना लें और दस बजे से इसका पानी लेना स्टार्ट करें। जैसे जैसे आप इसका पानी पानी लेते जाए वैसे वैसे इसमें और पानी ऐड करते जाएँ। और अभी तक मैंने आपको बारह डिटॉक्स वाटर बता दिए हैं। आप कभी भी कोई भी डिटॉक्स वाटर बना के अपने रोज़ डेली में ले सकते हैं। और डिटॉक्स वाटर आपका वेट लॉस करने में हेल्प करता है, इसलिए आपको डेली लेना है। और ये जो आज मैंने डिटॉक्स वाटर बनाया है, ये पीने में बहुत टेस्टी लगता है, इसे आप बार बार रिपीट करके बना सकते हैं। सो ये था मेरा आज का डिटॉक्स वाटर। आपको 12 से 1 के बीच में पूरा कंप्लीट कर लेना है, जिसमें मैंने आज बनाया है मिक्स आटे की रोटी। आप गेहूँ के आटे की रोटी की जगह मिक्स आटे की रोटी बना के लिए और मैंने एक सब्ज़ी ली है, राबड़ी ली है और मैंने थोड़ा सा सलाद लिया है। मिक्स आटे की रोटी आप इस तरीके से बना सकते हैं, उसकी रेसिपी मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच रागी का आटा, दो चम्मच मैंने गेहूँ का आटा लिया है और दो ही चम्मच मैंने यहाँ बेसन लिया है और दो चम्मच मैंने डाला है जवारी का आटा। तो इन चारों आटों का मिक्स कर लें और उसमें डालें थोड़ा सा नमक। यहाँ मैंने पनीर का पानी यूज़ किया है। जब भी आप पनीर बनाते हैं तो उसका पानी जो रहता है वो उसमें उसे आप फेंकिए नहीं, उसका आटा या और कोई चीज़ में आप यूज़ कर लें। तो अब आप इसका आटा लगा के जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं, वैसे ही आपको रोटी बना के ले लेना है। और अब मैं बनाती हूँ राबड़ी। राबड़ी बनाने के लिए यहाँ मैंने छाछ ली है, उसमें डाला है मैंने थोड़ा सा जवारी का आटा। आपको जवारी के आटे की जगह बाजरी का आटा भी ले सकते हैं, लेकिन अभी डाइट में आप बाजरी का आटा नहीं ले सकते, इसलिए मैंने यहाँ जवारी का आटा लिया है। तो उसे बस अच्छे से मिक्स कर ले और मिक्स करने के बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा नमक। और उसके बाद में हम इसे गैस पे रखेंगे और इसे कंटिन्यू हिलाएँगे जब तक इसमें एक उबाला नहीं आ जाए। जब इसमें उबाल आ जाए तो आप इसे छोड़ दें और 10 से 15 मिनट तक और पकाएँ। तो ये आपकी राबड़ी बन के तैयार है। तो इस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। सो ये था मेरा आज का लंच। इसमें आप सब्ज़ी, रोटी, सलाद और राबड़ी की जगह आप कोई भी लिक्विड चीज़ ले सकते हैं, छाछ ले सकते हैं, दाल भी ले सकते हैं, जो आपका मन है वो ले सकते हैं। सो ये था मेरा आज का लंच। और अब बढ़ते डिनर की तरफ़। डिनर आपको शाम को छः से सात के बीच में पूरा कंप्लीट कर लेना है, जिसमें मैंने आज बनाया है आटा नूडल्स। आटा नूडल्स में मैंने सिर्फ़ आटे की ही सेवई का यूज़ किया है। आप रेडीमेड भी यूज़ कर सकते हैं या या फिर घर पे बनी हुई सेवई का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा ऑयल और उसके बाद में मैं इसमें सेवई डालूँगी तो इसे रोस्ट करने के लिए। अगर आपके पास रोस्टेड सेवई है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। जब ये थोड़ी सी गोल्डन हो जाए तो उसके बाद में मतलब समझ जाइए कि आपकी जो सेवई है वो पूरी सिक चुकी है। अब हम डालेंगे, बनाएँगे इसका छोंक। छोंक लगाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में डाला है थोड़ा सा ऑयल और उसमें डालूँगी मैं थोड़ा सा जीरा और जीरे के बाद में मैंने यहाँ बारीक कटा हुआ प्याज डाला है और बस इसे थोड़ा सा हमें पकाना है दो मिनट और उसमें डालना है थोड़ी सी मैंने शिमला मिर्ची डाली है और थोड़ी सी डाली है मैंने पत्ता गोभी। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें डालना है थोड़ा सा नमक और इसे ढक के आप पाँच से दस मिनट तक पकाएँ। जब ये थोड़ी पक जाए तो उसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची का पेस्ट और उसे भी मिक्स करके आप दो मिनट तक और पकाएँ। फिर मैंने ऐड किया है थोड़ा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक और बारीक कटे हुए टमाटर। और बस इसे अच्छे से मिक्स करके इसे आप दो से तीन मिनट तक पकाएँ और उसमें ऐड करेंगे हम मैजिक मसाला। मैजिक मसाला डालने से इसका टेस्ट जो है वो काफ़ी अच्छा आ जाता है और बस इसे मिक्स करके आप इसमें ऐड करें पानी। और पानी डालने के बाद में जब पानी में उबाल आ जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे सेवई और सेवई पकने तक हम इसे पकाएँगे। और बस ये हमारी नूडल्स बन के तैयार है। इस तरीके से आप आटा नूडल्स बना के अपने डिनर में ले सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी भी रहती है और टेस्टी भी रहती है। तो इस तरीके से आप बना लें। आपको मैदे के नूडल्स नहीं बनाना है, आपको आटे के ही बनाना है। तो इसे आप अपना पेट भर के खा सकते।